चलो भाई बच्चों स्टार्ट करते हैं क्लास। और आज की क्लास में हम ये मॉक टेस्ट नंबर 7 वाला करते हैं, ठीक है। बीपीएससी की टेस्ट सीरीज में है, यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो थोड़ा सा मैं स्क्रीन आई रही होगी आपको सबको, थोड़ा सा मैं कर देता हूँ इसको जूम। चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन। तो देखो क्वेश्चन जो है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 1 की अगर हम बात करते हैं अभी यहाँ पे, इस क्वेश्चन में कहा है which of the following is not a valid variable name. ठीक है, इनमें कुछ वेरिएबल के नाम दिए हुए हैं। यहाँ पे क्वेश्चन आपके पास कैसा भी आ सकता है, वेरिएबल नाम पूछ ले, आइडेंटिफायर का नाम पूछ ले, ठीक है। तो आइडेंटिफायर ही होते हैं वेरिएबल भी। तो इसमें से बताया ना आपको कौन सा वैलिड नहीं है। तो देखो भाई, हमारे पास जो वेरिएबल के नाम या आइडेंटिफायर के नाम लिखे जाते हैं, चाहे वो कोई सी भी लैंग्वेज में हो, उनमें एक मोस्ट कॉमन चीज होती है कि हमारे पास वो डिजिट से स्टार्ट नहीं होते हैं, ठीक है। अंडरस्कोर से स्टार्ट हो सकते हैं, डिजिट से स्टार्ट नहीं हो सकते हैं, ठीक है। ये हमारा बिल्कुल सही लिखा हुआ, ये भी सही लिखा हुआ, ये वाला हमारे पास गलत लिखा हुआ। भाई वेरिएबल के नाम डिजिट से स्टार्ट नहीं हो सकते, डिजिट बीच में आ सकती है, लास्ट में आ सकती है, ठीक है। आपके पास स्पेशल सिंबल नहीं हो सकते, कीवर्ड्स नहीं हो सकते आपके, और वेरिएबल के नाम में स्पेस नहीं आ सकता। तो ये सब चीजें हमें यहाँ पे ध्यान रखनी, इस तरह के क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि if a semicolon is not used at the end of statement. देखो जैसे हम पाइथन पढ़ते हैं तो पाइथन में सेमी कोलन लगाना नहीं लगाना वो ऑप्शनल है, आप छोड़ भी सकते हो, नहीं भी लगा सकते हो और लगा भी सकते हो। लेकिन जब आप सी प्लस प्लस करते हैं तो सी प्लस प्लस में सेमी कोलन लगाना जरूरी है। अगर आपने मान लिया यहाँ पे लिखा इंट मेन, हम यहाँ पे एक फंक्शन बनाते हैं और उस फंक्शन में आपने लिख दिया int a equal to five, ठीक है, यहाँ पे रिटर्न जीरो वगैरह कुछ भी कर दिया। अब इस लाइन में आपने सेमीकोलन नहीं लगाया, सेमीकोलन मिस कर दिया, तो अब क्या आएगी, इसमें एरर आ जाएगी, ठीक है। तो क्या आ जाएगी, सेमीकोलन मिसिंग की एरर आ जाएगी, इस स्टेटमेंट में आपके पास एरर रहेगी, ठीक है। तो इसका आंसर हमारे पास ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which shortcut key is used to compile and run the program in C plus plus. C plus plus में आपको प्रोग्राम रन भी करना, कंपाइल भी करना। पाइथन में करेंगे तो F5 से हो जाता है, लेकिन सी प्लस प्लस में ऑल्ट F9 जो होता है ये बेसिकली कंपाइल करने के लिए होता है। ऑल्ट F5 जो होता है ये आउटपुट स्क्रीन पे जाने के लिए होता है, और कंट्रोल F9 जो होता है ये कंपाइल और रन दोनों करता है।
कंपाइल और रन दोनों। ये shortcut key basically turbo C plus plus में हम यूज करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, control plus F nine. Next question है, which language does a browser use to display information from the W W W. तो देखो W W W world wide web से हमारे पास कोई भी इंफॉर्मेशन अगर शो करनी है हमें, तो वो इंफॉर्मेशन कैसे शो होती है, ठीक है, डिस्प्ले होती है वेब पेज पे या ब्राउजर पे। तो ब्राउजर की तीन लैंग्वेज में बेसिकली वो एच टी एम एल यूज करता है, या एच टी एम एल एक मार्कअप लैंग्वेज है, ठीक है, ये होता है। इसके साथ साथ जावा स्क्रिप्ट का यूज कर सकते हैं हम ब्राउजर पे, हम सी एस एस का यूज कर लेते हैं। तो एच टी एम एल हमारे पास मार्कअप लैंग्वेज कोई मशीन कोड नहीं है, ना कोई असेंबली लैंग्वेज, ना C plus plus, none of these इसका आंसर हो जाएगा करेक्ट यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following correctly declare array in C plus plus. C plus plus में एरे किस तरीके से डिक्लेयर करे जाते हैं, ठीक है। तो सी प्लस प्लस में अगर हम बात करें एरे की, तो एरे डिक्लेयर करने का सी प्लस प्लस में तरीका क्या है कि आप ये लिख दें तो नहीं, डिक्लेयर कर रहे, इनिशियलाइज नहीं कर रहे, यहाँ पे गलत है। सिंपल वेरिएबल का नाम, एरे का नाम, डेटा टाइप का नाम और एरे का नाम हो गया ये, और यहाँ पे उसकी स्क्वायर ब्रैकेट में साइज दे देते हैं, कितने एलिमेंट उसमें स्टोर किए जा सकते हैं। इसका आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि SQL view are also known as. SQL view जो है हमारे पास उनको और क्या बोलते हैं। तो एसक्यूएल में जो व्यूज होते हैं वो बेसिकली वर्चुअल टेबल कहलाती हैं, ठीक है। सिंपल टेबल तो जो हम क्रिएट करते हैं वही है हमारे पास, ठीक है। तो वर्चुअल टेबल जो होती है वो हमारे पास व्यू कहलाती है। नेक्स्ट है which of the following is not constant in SQL. SQL के अंदर जो कंस्टेंट होते हैं, कंस्टेंट हमारे पास उसके कुछ रूल्स होते हैं बेसिकली, ठीक है, जो हम लगाते हैं, कंडीशन लगाते हैं। तो इसमें जैसे प्राइमरी की किसी कॉलम पे हम लगा देते हैं, यूनिक की लगा देते हैं, ठीक है, नोट नल का कंस्टेंट लगा देते हैं कि इसमें नल वैल्यू ना आए, नोट नल होता है हमारे पास। फॉरेन की का कंस्टेंट हम यूज कर लेते हैं, फॉरेन की, चेक कंस्टेंट हम यूज कर लेते हैं। तो ये हमारे पास कुछ कंस्टेंट होते हैं, primary key, foreign key, unique key, not null, check, और एक हमारे पास डिफॉल्ट होता है। तो ये कंस्टेंट है, यूनियन कोई कंस्टेंट नहीं है, ये फुल आउटर ज्वाइन के लिए यूज किया जाता है। आंसर होगा इसका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is not a valid aggregate function. तो एग्रीगेट फंक्शन की जब हम बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पेपर में आता ही आता है। तो एग्रीगेट फंक्शन जो है हमारे पास एसक्यूएल में सम होता है, ठीक है, हमारे पास मिन होता है, मैक्स होता है, ठीक है। एवरेज के लिए हम एवीजी यूज करते हैं, काउंट के लिए हम काउंट यूज करते हैं। तो काउंट हो गया, सम हो गया, ये कंप्यूट जो है ये एग्रीगेट फंक्शन नहीं होता है। तो आंसर इसका हो जाएगा बी यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the father, who is the father of computer. तो कंप्यूटर के फादर का नाम हमें बताना है यहाँ पे कौन है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इसका आंसर हमारे पास क्या होने वाला है कि James Gosling, Charles Babbage, Dennis Ritchie. बहुत ही सिंपल जनरल क्वेश्चन है। तो चार्ल्स बेबेज जो है फादर ऑफ कंप्यूटर है, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे हम यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा है हमारे पास कि if we have not specify ASC या डीएससी। देखो जब हम ऑर्डर बाय क्लोज लगाते हैं तो उसमें असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर के लिए एएससी या डीएससी लगाते हैं। जैसे हमने लिखा select star from EMP order by, ठीक है, आईडी। अब वो कह रहा हमने ना एएससी लगाया ना डीएससी लगाया, तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा? तो बाय डिफॉल्ट असेंडिंग ऑर्डर में करता है, ठीक है। तो यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर यानी एएससी रहता है, बाद में आप एएससी या डीएससी लगा सकते हैं। एएससी असेंडिंग के लिए, डीईएससी जो है वो डिसेंडिंग ऑर्डर के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। ये एसक्यूएल का नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। इसमें कहा गया है कि दी एसक्यूएल स्टेटमेंट जो है हमारे पास select round six five point seven two six minus one from dual. तो देखो ये आपको राउंड वाले कितनी बार समझाए हैं कि माइनस के वन का मतलब है डेसिमल के लेफ्ट साइड, इस वाली वैल्यू को जीरो और इसके बाद के सब जीरो करने हैं आपको। अब ये अगर पांच या पांच से ज्यादा है तो इससे आगे का बढ़ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, तो ये बन गया सत्तर हमारे पास। आंसर हो जाएगा ए यहाँ पे, सेवेंटी के साथ आंसर हो गया ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, command make the update perform by the transaction permanent in the database. कौन सी कमांड जो है बेसिकली किस कोई भी हमने डेटाबेस में अपडेट किया वो अपडेट जो है डेटाबेस में परमानेंटली सेव हो जाए, तो कौन सी कमांड से होते हैं, कमिट। ये कमिट और रोल बैक जो है हमारे पास टी सी एल कमांड होती है ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज की। तो कमिट से परमानेंट सेव हो जाता है। टर्नकेट हमारे पास एक डीडीएल टाइप की कमांड है। तो आंसर हो गया इसका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि which of the following statement is are correct, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो it is not possible to combine two or more file opening mode in open method. ठीक है, ये कह रहा है ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप दो या दो से ज्यादा जो है हमारे पास ओपनिंग मोड एक ही साथ लगा दो फाइल में। भाई ऐसा नहीं होता, आप दो से ज्यादा भी लगा सकते हैं एक साथ, ठीक है। तो दो से ज्यादा लगाने पे जो है हमारे पास हम एक साथ जो है ओपन कर सकते हैं फाइलों को, अलग अलग मोड में हम यूज करके वहां पे कर सकते हैं, ठीक है। तो जब हम फाइल को ओपन करते हैं तो वहां पे हमें फाइल के मोड देने होते हैं, और file mode C plus plus की अगर हम बात करें तो सी प्लस प्लस में file opening mode ISO से होते हैं। जैसे आईएसओ इन लिख देंगे, ठीक है, इनपुट आउटपुट स्ट्रीम इससे जो हम यूज करते हैं, तो आईएसओ इन का मतलब होता है रीड मोड में करना, आईएसओ आउट का मतलब होता है आउटपुट मोड में। जैसे सी थर्ड वाले में दिया आईएसओ इन मतलब इनपुट मोड में, आईएसओ आउट मतलब आउटपुट मोड में, ठीक है। ओपन करते हैं फाइल को, आप एक साथ मल्टीपल मोड में भी फाइल को ओपन कर सकते हैं। ये कह रहा है it is possible to combine two or more file opening mode in open method, ठीक है। ओपन मेथड का हम यूज करते हैं और वहां से जो है हम ओपन कर सकते हैं मल्टीपल मोड में भी फाइल को, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारे पास फाइल ओपनिंग मोड होते हैं। और फाइल का जो भी हमारे पास, जैसे फाइल को ओपन करना, मान लिया हमें फाइल को ओपन करने के लिए हम एक एफ स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, वहां पे मान लिया एफ नाम से बनाया, तो ओपन फंक्शन होता है। ओपन फंक्शन में यहाँ पे फाइल का नाम मान लिया A B C dot T X T file का नाम है। फिर फाइल का मोड मान लिया उसको राइट मोड में करना, तो हम यहाँ पे आउट लिख देंगे। इन उसमें करना है हमें बेसिकली रीड मोड में, तो हम उसको इन लिख देंगे, ठीक है। तो उस तरीके से हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं फाइल ओपनिंग मोड को। इन आउट रीड राइट के लिए हमें जो सा भी मोड लेना, अपेंड के लिए एपीपी हम यूज कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारे पास सेकंड वाला भी है और थर्ड वाला भी है, दोनों हमारे पास सही दिए हुए हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसका मतलब बी वाला ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं, which layer of TCP IP stack component to the IOSI model transport layer. यानी इसमें ये पूछा है कि जो अब हम बात करते हैं ओएसआई मॉडल की और टीसीपी मॉडल की, ओएसआई मॉडल में हमारे पास सात लेयर होती है, ठीक है, जबकि टीसीपी आईपी मॉडल में हमारे पास कहीं पे चार कहीं पे पांच मॉडल भी लेयर भी डिफाइन की गई। तो जो हमारे पास ओएसआई मॉडल में ट्रांसपोर्ट लेयर होती है उसको टीसीपी आईपी में क्या बोलते हैं? तो देखो ओएसआई की अगर हम बात करें, ओएसआई में होती है आज प्यारे सचिन तेंदुलकर ने दूध पिया, हमने ये लिख दिया, यानी एप्लीकेशन, ठीक है, presentation, session, transport, network, डेटा लिंक और हमारे पास फिजिकल, ये लेयर है। अब जब टीसीपी आईपी में आते हैं, टीसीपी आईपी के अंदर यहाँ पर हमारे पास ये तीन लेयर को एक ही नाम दिया दिया जाता है, एप्लीकेशन लेयर। ठीक है, ट्रांसपोर्ट लेयर को हम ट्रांसपोर्ट लेयर ही बोलते हैं, या हम इसको होस्ट टू होस्ट लेयर भी बोलते हैं। ट्रांसपोर्ट लेयर भी बोलते हैं या हम इसको होस्ट टू होस्ट लेयर भी बोलते हैं। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट लिखा हुआ डेट नेटवर्क लेयर को, तो नेटवर्क लेयर को हम इसमें इंटरनेट लेयर भी बोलते हैं, इंटरनेट लेयर या नेटवर्क लेयर। ठीक है, डेटा लिंक लेयर और फिजिकल लेयर को हम कंबाइन करके एक नेटवर्क एक्सेस लेयर बोलते हैं। ठीक है, तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा होस्ट टू होस्ट, ए वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which is correct syntax of inheritance. Inheritance C plus plus में हम इनहेरिटेंस करते हैं, उसका करेक्ट सिंटैक्स आपको बताना है क्या होगा। तो इनहेरिटेंस का करेक्ट सिंटैक्स क्या होता है कि भाई जैसे मान लिया हमारे पास क्लास ए है, इसमें कुछ डेटा लिखा हुआ है। अब हमें एक क्लास बी है जो इनहेरिट करेगी क्लास ए को, तो हम यहाँ पे बस क्लास ए लिख देते हैं आगे। ठीक है, अगर हमें विजिबिलिटी मोड देना है यहाँ पे पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड, वो आप दे सकते हैं। बाय डिफॉल्ट हमारे पास प्राइवेट रहता ही है यहाँ पे। ठीक है, सी प्लस प्लस में तो क्लास का नाम और फिर ड्राइव्ड क्लास का नाम, फिर बेस क्लास का नाम, ऐसे लिख देते हैं। एक्सेस कीवर्ड नहीं होता, ये गलत है हमारे पास। सी वाला ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इस क्वेश्चन का आउटपुट आपको बताना है क्या होगा। सी प्लस प्लस का कोड है। ठीक है, यहाँ पे एक फैक्टोरियल नाम का फंक्शन बनाया, लेकिन पहले हम मेन से शुरू करते हैं। एक नंबर है लॉन्ग टाइप में, तीन है उसकी वैल्यू। नंबर यहाँ पे थ्री आ जाएगा, थ्री का नोट इक्वल टू फैक्टोरियल, ये हमें यहाँ पे दिखाना। फैक्टोरियल में यहाँ पे ये नंबर जो है इसको कॉल किया, यानी तीन को कॉल किया, तो यहाँ पे जाएगा तीन, एक ए में पहुंच जाएगा, ए की वैल्यू होगी थ्री। अब थ्री ग्रेटर देन है वन से, सही बात है। ठीक है, तो रिटर्न में आएगा, रिटर्न में है ए इंटू फैक्टोरियल, यहाँ पे रिकर्सन फंक्शन यूज हो रहा, फैक्टोरियल ए प्लस वन, यानी ए की वैल्यू थ्री है into factorial A plus one करेंगे तो ए प्लस वन कितना हो जाएगा हमारे पास, ए प्लस वन हो जाएगा यहाँ पे फैक्टोरियल फोर, इस तरीके से हो जाएगा। फिर आगे करेंगे, अगली बार में आएगा तो यहाँ पर ए की वैल्यू तो अभी भी तीन ही है, ए की वैल्यू तो हमने चेंज नहीं करी, तो ए की वैल्यू अभी भी तीन रहेगी, फिर फैक्टोरियल फोर हो जाएगा और ये ऐसे ही चलता रहेगा। ठीक है, क्योंकि ए की वैल्यू में कहीं अपडेशन नहीं हो रहा है। यहाँ पे ए प्लस प्लस नहीं कर रखा आपने, या ए माइनस माइनस नहीं कर रखा, फैक्टोरियल में माइनस माइनस होता है वैसे, इसमें नहीं किया हुआ तो ये हमारे पास ऐसे ही चलता रहेगा, तो हमारे पास ये तो इनफाइनाइट चला जाएगा, तो इनफाइनाइट चला जाएगा तो हमारे पास छह चौबीस ये तो आएंगे नहीं, सेगमेंटेशन फॉल्ट हो जाएगा, मतलब लूप चलता रहेगा, सेगमेंटेशन फॉल्ट मतलब आउट ऑफ मेमोरी हो जाना। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास the correct statement for a function that takes pointer to float. ये आपको कई बार करा दिए इस तरह के क्वेश्चन, तो इनको रीड करना होता है हमारे पास। जैसे ये फंक्शन दिए हुए हैं, कैसे करेंगे, जो फंक्शन है वो क्या कर रहा, pointer to float. Pointer to float मतलब का हो गया फ्लोट पे पॉइंटर लगा दो। फिर है a pointer to pointer, pointer to pointer मतलब दो पॉइंटर, टू कैरेक्टर मतलब कैरेक्टर। तो फंक्शन ने दो आर्ग्यूमेंट ये लिए हैं एंड रिटर्न। अब रिटर्न करेगा वो हमारे पास फंक्शन, क्या फंक्शन रिटर्न करेगा, ए पॉइंटर टू पॉइंटर, तो दो बार पॉइंटर है यहाँ भी, टू इंटीजर तो इंट लगा दो यहाँ पे। तो अब मैच कर लो यहाँ पे कौन सा आएगा, इसमें तो एक ही बार रिटर्न कर रहा, खत्म बात हो गई। इसमें यहाँ पे फ्लोट में भी दो बार कर रहा, जबकि फ्लोट में एक ही बार है, तो आंसर हो गया आपके पास सी वाला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है how do structure and class in C plus plus differ. C plus plus में स्ट्रक्चर और क्लास कैसे डिफर होती हैं, अलग अलग है। तो देखो बेसिकली स्ट्रक्चर के मेंबर जो हैं बाय डिफॉल्ट पब्लिक होते हैं, जबकि क्लास के बाय डिफॉल्ट प्राइवेट होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कहा structure by default hide every member whereas class do not, कि स्ट्रक्चर जो है बाय डिफॉल्ट सारे मेंबर को हाइड करके रखती है, जबकि क्लास नहीं। ये तो उल्टी बात बता दी इसने। ठीक है, ऐसा नहीं होता है। ठीक है कि भाई हाइड तो प्राइवेट मेंबर तो क्लास में होते हैं। In structure member are public by default सही है, whereas in class there are private by default, ये वाला सही है। Structure can not have private member whereas class है। देखो स्ट्रक्चर में प्राइवेट बना सकते हो आप, लिख लो, बाय डिफॉल्ट ही तो नहीं होते, बना सकते हैं। आंसर केवल बी वाला सही है इसमें, तो आंसर हो गया इसका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट में कहा which of the following is not a network topology, इनमें से कौन सी नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है। तो पी टू पीर हमारे पास कोई नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं होती, रिंग बस ये होती है नेटवर्क टोपोलॉजी, रिंग होगी, बस होगी, मैश होगी, ट्री होगी, हाइब्रिड होगी, ये होती है। ठीक है, तो हमारे पास पी टू पीर इसका आंसर हो जाएगा। Length of I P V six, I P V six और I P V four important है, लेंथ इनकी पूछी जा सकती है। I P V four और V six, I P V four की बत्तीस बिट की होती है और I P V six एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है, जबकि इसमें एक सौ अट्ठाईस बिट का कोई ऑप्शन ही नहीं है, दो सौ छप्पन है, चौसठ है, बत्तीस है, तो आंसर नन ऑफ these हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो ये।